हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kamlesh Bhadana और आपका स्वागत है एक और नई वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हम बात करने वाले हैं जॉय ई बाइक के न्यू लॉन्च व्हीकल्स की। वैसे तो हमने भी दो तीन इलेक्ट्रिक स्कूटर का रिव्यू कर रखा है जॉय ई बाइक से, बट जिनका डिस्कशन हम आज करने वाले हैं वीडियो के अंदर वो शायद आपने पहले नहीं देखे होंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं Thunderbolt की। यहाँ पर आप देखेंगे जो रियर व्हील हब है उसके अंदर पाँच किलोवाट की पावरफुल मोटर मिलती है। अगर ओवरऑल लुक्स और डिजाइन की बात करें तो आपको यामाहा की आर वन फाइव की याद आ जाएगी, वैसी ही आपको लुक्स वैसी ही डिजाइन आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगी। बट यहाँ पर आपको पेट्रोल के ऊपर भारी खर्चा करने की जरूरत नहीं है because ये एक इलेक्ट्रिक व्हीकल है। अब यहाँ पर देखेंगे क्लिप ऑन आपको हैंडल्स मिल जाएंगे, इसके पास में आपको स्विचेस वगैरह दिए गए हैं जो कि अच्छी क्वालिटी के हैं। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात कर लें तो फुल्ली डिजिटल दिया गया है कलर डिस्प्ले के साथ में। अब आ जाते हैं फ्रंट साइड की तरफ, तो यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर मिल जाएंगे। दोस्तों ब्रेकिंग के लिए यहाँ पर फ्रंट साइड में सिंगल नहीं डबल डिस्क दी गई है, जो मैंने पहली बार देखा है इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर। अगर आपने भी किसी इलेक्ट्रिक बाइक के अंदर डबल डिस्क ब्रेक देखे हैं इंडिया में तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना मुझे। फ्रंट साइड में आ जाए तो आपको ट्रांसपेरेंट वाइजर मिल जाएगा। अगर इसकी हेडलाइट की बात कर लें तो यहाँ पर आपको फुल्ली एलईडी सेटअप मिलेगा। बाइक की स्पेक्स की भी बात करेंगे, बट उससे पहले बात कर लेते हैं मिहोस की, जो जो ई बाइक का एक और न्यू प्रोडक्ट है। इसके अंदर मिलती है आपको पंद्रह सौ वाट की पावरफुल बीएलडीसी मोटर जो फिट है रियर टायर व्हील हब के अंदर। यहाँ पर रेंज निकल कर आती है एक सौ तीस किलोमीटर की और एक बार फुल चार्ज होने के लिए इसको पांच घंटे देने होंगे। ब्रेकिंग के लिए आपको फ्रंट और रियर साइड दोनों तरफ ही डिस्क ब्रेक मिल जाएंगे। मैक्स स्पीड रहेगी 70 किलोमीटर पर आवर और मैक्स टॉर्क रहेगा 25 एनएम का। इस स्कूटर के अंदर आपको येलो, व्हाइट और ब्लैक तीन कलर ऑप्शन मिलने वाले हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो के अंदर वैल्यू मिल रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूं। दोस्तों अब आ जाते हैं एक और नई बाइक की तरफ जिसका नाम है रॉकी फिलर। रॉकी बाइक जैसी बाइक बनाने की कोशिश करी गई है इसको। यहाँ पर आप देख सकते हैं रियर साइड में वन फोर्टी बाई सेवेंटी का टायर दिया गया है, सेवनटीन इंच की एलॉय व्हील रिम के साथ में। बीएलडीसी मोटर मिलेगी रियर टायर व्हील अप के अंदर, साथ में लेडीज फुटरेस्ट भी दिया गया है, ये भी अच्छी बात है। सीट के पास में आपको ब्लैक कलर का ग्रिप हैंडल भी मिल जाएगा जो कि मेटल का है, जिससे बात समझ में आती है कि इस बाइक को डेली यूजेस के हिसाब से तैयार किया गया है। पीछे आप टेल लैम्प देखेंगे या फिर टर्न इंडिकेटर देखेंगे, सारा सेटअप एलईडी के अंदर मिलेगा। सीट के साइड पैनल पर आपको चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा। I hope कि डिलीवरी से पहले इसके ऊपर कोई कैप लगा के दे ताकि पानी मिट्टी वगैरह ना जाए इसके अंदर। रियर साइड में डिस्क ब्रेक दिए गए हैं ब्रेकिंग के लिए और डुअल शॉक एब्जॉर्बर दिए गए हैं सस्पेंशन के अंदर। दोस्तों अगर आप एक budget friendly electric bike ढूंढ रहे हैं तो इस बाइक की तरफ जा सकते हैं। आगे की तरफ सस्पेंशन में टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर दिए गए हैं और ब्रेकिंग में यहाँ पर भी आपको डिस्क ब्रेक मिलेंगे। फ्रंट साइड में टायर दिया गया है हंड्रेड बाई नाइन्टी का और यहाँ पर फ्रंट और रियर साइड दोनों तरफ ही सत्रह इंच के एलॉय व्हील रिम्स दी गई हैं। जॉय बाइक्स के व्हीकल के ज़्यादा जानकारी के लिए आप नियरेस्ट डीलर हैं जॉय बाइक का, वहां पर विजिट कर सकते हैं, या फिर जॉय ई बाइक की ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर भी आप जानकारी ले सकते हैं। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको यहाँ पर फुल्ली डिजिटल मिलने वाला है, जिसके अंदर आप टाइम, गाड़ी की स्पीड, बैटरी के परसेंटेज या फिर गाड़ी कौन से मोड में चल रही है वो सारी इन्फॉर्मेशन चेक कर पाएंगे। एंटी थेफ्ट फीचर के लिए रिमोट दिया गया है और टैंक पर भी आपको एक छोटा सा स्पेस मिल जाएगा।
रियर साइड की जैसे फ्रंट में भी आपको सारा लाइट सेटअप एलईडी के अंदर मिलेगा। दोस्तों ये बाइक कैसे लगी आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना मुझे। इसके अलावा जो अदर व्हीकल हैं उनका रिव्यू हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इसके लिए आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं। अब आ जाते हैं जॉय ई बाइक की एक और स्पोर्ट लुकिंग इलेक्ट्रिक बाइक की तरफ, जो आती है बीस्ट के नाम से। अगर इसकी ओवरऑल लुक और डिजाइन देख लें तो आपको डुकाटी की स्ट्रीट फाइटर बाइक की याद जरूर आएगी। इस बाइक के साथ में आपको डबल फायदा मिलने वाला है, क्योंकि आपको लुक्स तो मिलेंगी डुकाटी की और सेविंग मिलेंगी आपको एक इलेक्ट्रिक व्हीकल की। वीडियो की स्टार्टिंग में हमने येलो कलर बाइक थंडरबोल्ट का रिव्यू किया था, तो उसका और इस बाइक दोनों का टेक्निकल स्पेक्स सेम रहने वाला है। यहाँ पर आपको टॉप स्पीड मिलेगी 90 किलोमीटर पर आवर और एक बार फुल चार्ज करने के बाद में आप 110 किलोमीटर तक की रेंज ले सकते हैं। मोटर की बात कर लें तो यहाँ पर आपको 5 किलोवाट की मोटर मिलेगी दोनों ही बाइक्स के अंदर, जो फिट है रियर टायर व्हील हब के अंदर। यहाँ पर ब्रेकिंग के लिए फ्रंट और रियर साइड दोनों तरफ ही डिस्क ब्रेक दिए गए हैं। इनके अंदर आपको मिलने वाली है लिथियम आयन बैटरी, जिनका अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहता है। इस बाइक के अंदर आपको क्लाइंबिंग एबिलिटी मिलेगी 18% और अगर मैक्स लोड की बात कर लें तो 150 किलोग्राम तक आप आराम से कैरी कर सकते हैं। दोस्तों आपको दोनों बाइक्स थंडरबोल्ट और बीस्ट दोनों में से कौन सी पसंद आई वो जरूर बताना मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर। दोनों ही बाइक काफी शानदार लुक के साथ में आती है। अगर इनको गौर से ना देखें तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये स्पोर्टी पेट्रोल बाइक है या फिर एक इलेक्ट्रिक बाइक है। बाइक्स और इलेक्ट्रिक स्कूटर के साथ साथ जॉय ई बाइक ने इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर भी लॉन्च कर दिए हैं। इनको भी देखने से आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर हैं। वीडियो को पॉज करके आप इनकी स्पेक्स देख सकते हैं। अगर इसकी टॉप स्पीड की बात कर लें तो वो रहेगी 50 टू 55 किलोमीटर पर आवर के अंदर। अगर रेंज की बात कर लें तो विदाउट लोड के आप इसको 80 टू 85 किलोमीटर तक चला सकते हैं। यहाँ पर ग्रेडेबिलिटी होने वाली है 7 डिग्री और अगर बैटरी की बात कर लें तो 6 किलोवाट की सिंगल बैटरी मिलेगी लिथियम फास्फेट। अगर इसकी बात कर लें चार्जिंग की तो यहाँ पर सिंगल चार्ज और फास्ट चार्ज दो तरह के चार्जर मिलते हैं। स्टैंडर्ड चार्जर से चार्ज करने पे आपको साढ़े तीन से चार घंटे का टाइम लगेगा। वहीं पर आप इसको फास्ट चार्जर से टू एंड हाफ आवर के अंदर फुल चार्ज कर सकते हैं। इसके अंदर आपको एक साल की वारंटी मिलेगी प्रोडक्ट पर और तीन साल की वारंटी मिलेगी बैटरी पर। अब बात कर लेते हैं इसकी पावर ट्रेन की, तो यहाँ पर आपको चार किलोवाट की पीएमएसएम मोटर मिलती है, जिसका मैक्स पावर रहेगा 6.8 किलोवाट का और मैक्स टॉर्क रहेगा 17 एनएम का। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जॉय ई बाइक के लेटेस्ट इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। इसी तरह की वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के अंदर। Take care and thanks for watching.